नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। Madhya Pradesh में आपने एक शोर तो जरूर सुना होगा, चुनाव नजदीक है लेकिन उससे पहले CM जनसेवा मित्र के बारे में आप सुनते आ रहे होंगे। ऐसे में सवाल है, कौन है CM जनसेवा मित्र और इसके क्या महत्व है? Madhya Pradesh में युवा सरकारी दफ्तरों में इंटर्नशिप कर रहे हैं। इसी की दूसरी कड़ी का शुभारंभ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शुक्रवार रात को कर दिया। इसका नाम दे दिया मुख्यमंत्री जनसेवा मित्र। जी हां, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हर वर्ग को साध रहे हैं और, अ, युवाओं को साफ तौर पर जिस तरीके से या फिर, अ, महिलाओं को जिस तरीके से लगातार एक के बाद एक अपनी घोषणाओं के जरिए खुशी, अ, दी जा रही है शिवराज सिंह द्वारा, ऐसे में चलिए जान लेते हैं कि मुख्यमंत्री जनसेवा मित्र आखिरकार कौन है, उनका क्या काम है। चलिए आपको बता दें, इन सभी के जवाब, अ, साफ तौर पर आपको इस वीडियो में मिलेंगे। Madhya Pradesh सरकार अपनी योजनाओं को गांव-गांव तक, घर-घर तक पहुंचाने के लक्ष्य को लेकर आगे बढ़ रही है और लगातार कांग्रेस की काट कर रही है। इसी श्रृंखला में सरकार ने प्रदेश के उच्च शिक्षित बेरोजगार युवाओं को सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत इंटर्नशिप प्रदान करने के लिए मुख्यमंत्री जनसेवा मित्र योजना शुरू की है। सरकारी विभाग में काम करके योजनाओं को आम लोगों तक, अ, पहुंचाएं। Madhya Pradesh सरकार का प्रयास है कि जनसेवा मित्र सरकारी विभाग में कार्य करके विकास योजनाओं को जमीनी स्तर तक पहुंचाएं। इस योजना का लाभ उठाकर युवा विकास योजनाओं के लिए जमीनी स्तर पर कार्य करेंगे। जनसेवा मित्रों की भर्ती को शुरू करने का उद्देश्य राज्य युवाओं को सरकारी विभाग में विकास योजनाओं का कार्य करने अवसर प्रदान करना है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इस योजना को दुनिया के सबसे बड़े इंटर्नशिप योजना बता रहे हैं। इसके तहत Madhya Pradesh के अलग-अलग विभागों में युवाओं को इंटर्नशिप का अवसर दिया। ये युवा प्रदेश की कल्याणकारी योजनाओं को घर-घर पहुंचाने का काम कर रहे हैं। इसके दूसरे बैच की भी शुरुआत हो गई है। मुख्यमंत्री कहते हैं कि उनका लक्ष्य Madhya Pradesh में सुशासन को बढ़ावा देना है। इसी लक्ष्य को पूरा करने के लिए युवाओं को जनसेवक बनाकर प्रशासन और जनता से जोड़ने की ये एक अनूठी योजना है। एक विकास खंड में 15 जनसेवा मित्र नियुक्त किए जा रहे हैं। इसी तरह 313 विकास खंडों में कुल लगभग चार हजार छह सौ, अ, पिचासी जनसेवा मित्र तैनात किए जाने हैं। कौन बन सकता है जनसेवा मित्र? जनसेवा मित्र बनने के लिए साफ तौर पर आपके मन में सवाल आ रहे होंगे। ऐसे में आपको बता दें कि कुछ शर्तें हैं जो कि पूरा करना अनिवार्य है। शर्तें कुछ ऐसे हैं कि Madhya Pradesh का मूल निवासी आपको होना जरूरी है, जिसकी उम्र 18 से, अ, 29 वर्ष के बीच होनी चाहिए। कम से कम स्नातक पढ़ाई पूरी हो, पीजी करने के 2 वर्षों के अंदर ही इस योजना के तहत आवेदन का, अ, पात्र हो सकते हैं। जिस तरह किसी कंपनी में इंटर्नशिप करने वालों को निश्चित स्ट-, तरीके से स्टाइपेंड दिया जाता है, उसी तरीके से Madhya Pradesh सरकार भी मुख्यमंत्री जनसेवा मित्र को हर महीने आठ हजार रुपए दे रही है। आपको बता दें कि Madhya Pradesh में एक बार पहले बैच के शुरू में मुख्यमंत्री जनसेवा मित्र बनाए जा चुके हैं। अब वे दूसरा बैच है जिसका चयन किया गया है। दरअसल मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान चाहते हैं कि उनके द्वारा चलाई जा रही योजनाएं जमीनी स्तर पर किस तरह क्रियान्वित हो रही हैं, उसका फीडबैक सीधे जनसेवा मित्र से लिया जा सके। जनसेवा मित्रों को सीएम ने आंख और कान कहा है। ये आंख और कान संबंधित ग्राम पंचायत में कार्य करे नागरिकों से विनम्रता से बात करेंगे, योजनाओं के बारे में आ, समझा आ, कर साफ तौर पर हर आदमी को योजनाओं का लाभ दिलाया जाएगा। ऐसे में आ, शिवराज सिंह चौहान एक तीर से दो निशाने करना चाहते हैं। एक तरफ तो चुनाव नजदीक है, ये एक योजना बहुत खूबसूरत बना दी शिवराज सिंह चौहान ने कि भाई सीखो और सिखाओ, और दूसरी ओर साफ तौर पर किस तरीके से कार्य चल रहा है सरकारी दफ्तरों में, उस पर भी निगाहें रखी जा सके और साफ तौर पर युवाओं को लुभाने की कोशिश की जा सके। तो ये योजना कितनी सफल होती है, क्या इसका असर चुनाव पर पड़ता है, तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें India News. धन्यवाद।